आज की कहानी है आचार्य चतुरसिन सास्री की बस की यात्रा हम पांच मित्रों ने तै किया कि शाम चार बजे की बस से चलें पन्ना से इसी कमपनी की बस सतना के लिए घंटे भरबाद मिलती है जो जबुलपुल की ट्रेन मिला देती है सुभा घर पहुँच जाएंगे हम मैंसे दो को सुभा काम पर हाजिर होना था इसलिए वापसी का यही रस्ता अपनाना जरूरी था लोगों ने सलाह दी की समज़दार आदमी इस शाम वाली बस से सफन नहीं करते क्या रास्ते में डाकू मिलते हैं? नहीं बस दागिन है बस को देखा तो श्रद्धा उमर पड़ी खूब वयो व्रिद्ध थी सदियों के अनुभव के निशान लिये हुई थी लोग इसलिए इससे सफन नहीं करना चाहते थे कि व्रिद्धा आवस्ता में इसे कस्ट होगा यो बस पूजा के योग के थी उस पर सवार कैसे हुआ जा सकता है? बस कमपनी के एक हिस्सेदार भी उसी बस से जा रहे थे हमने उनसे पूछा यो बस चलती भी है? वह बोले चलती क्यों नहीं है जी अभी चलेगी? हमने कहा वही तो हम देखना चाते है आप अपने आप चलती है यो? हाँ जी और कैसे चलेगी? गजब हो गया ऐसी बस अपने आप चलती है हम आगा पीछा करने लगे डॉक्टर मित्र ने कहा डरों मत चलो बस अनुभवी है नई नवेली बसों से ज़्यादा विश्वस्निय है हमें बेटों की तरह प्यार से गोद में लेकर चलेगी हम बैट गए जो छोड़ने आये थे वे इस तरह देख रहे थे जैसे अंतिम विदा दे रहे हूं उनकी आखे कह रही थी आना जाना तो लगा ही रहता है आया है सो जाएगा राजा रंग फकीर आदमी को कूच करने के लिए एक निमित चाहिए इंजन सच कुछ स्टार्ट हो गया ऐसा जैसे सारी बस ही इंजन है और हम इंजन के भीतर वैठे हैं काज बहुत कम बचे थे जो बचे थे उनसे हमें बचना था हम फोरन खिड़की से दूर सरग गए इंजन चल रहा था हमें लग रहा था कि हमारी सीट के नीचे इंजन है बस सच मुच चल पड़ी और हमें लगा कि यहो गांधी जी के असयोग और सविने अवग्या आंदोलन के वक्त अवश्य जवान रही होगी उसे ट्रेनिंग मिल चुकी थी हर हिस्सा दूसरे से असयोग कर रहा था पूरी बस सविने अवग्या आंदोलन के दौर से गुजर रही थी सीट का बॉडी से असयोग चल रहा था कभी लगता सीट बॉडी को छोड़कर आगे निकल रही है कभी लगता कि सीट को छोड़कर बॉडी आगे भगी जा रही है आट-दस मिल चलने पर सारे भेदभाव मिट गए यो समझ में नहीं आता था कि सीट पर हम बैठी है या सीट हम पर बैठी है एका एक बस रुख गई मालूम हुआ कि पैट्रोल की टंकी में छेद हो गया है ड्राइवन ने बाल्टी में पैट्रोल निकाल कर उसे बगल में रखा और नली भर कर इंजन में भैजने लगा अब मैं उम्मीद कर रहा था कि थोड़ी देर बाद बस कमपनी के हिस्सेदार इंजन को निकाल कर गोद में रख लेंगे और उसे नली से पैट्रोल पिलाएंगे जैसे मा बच्चे के मुह में दूद की सीसी लगाती है बस की रफतार अब 15-20 मील हो गई थी मुझे उसके किसी हिस्से पर भरोसा नहीं था ब्रेक फेल हो सकते हैं इस्टेरिंग तूट सकता है प्रकृति ये दर्सन बहुत लुभावने थे दोनों तरफ हरे भरे पेड़ थे जिन पर पक्षी बैठे थे मैं हर पेड़ को अपना दुस्मन समझ रहा था जो भी पेड़ आता डर लगता कि इससे बस टकराएगी वह निकल जाता तो दूसरे पेड़ का इंतजार करता जील दिखती तो सूसता कि इसमें बस गोता लगा जाएगी एका एक फिर बस रुखी ड्राइवर ने तरह तरह की तरकीबें की पर वह चली नहीं सभी ने अवग्या आंदूलन सुरू हो गया कमपनी की हिस्सेदार कह रहे थे बस तो फर्स क्लास है जी यह तो इत्फाक की बात है शीन चान्नी में रक्षों की छाया के नीजे वह बस बड़ी देनी ये लग रही थी लगता जैसे कोई व्रिद्धा ठक कर बैड़ गई हो हमें गलानी हो रही थी की वेचारी पर लतकर हम चले जा रहे है अगर इसका प्राणान तो हो गया तो इस वियाबन में हमें इसकी अंतिस्टी करनी पड़ेगी हिस्सेदार सहाब ने इंजन कुला और कुछ सुधारा बस आगे चली उसकी चाल और कम हो गई थी धीरे धीरे व्रिद्धा की आँखों की रोश्नी जाने लगी चानी में रस्ता ट्रोल कर वह रेंग रही थी आगे या पीछे से कोई गाड़ी आती दिखती तो वह एक दम किनारे खड़ी हो जाती और कहती निकल जाओ बेटी अपनी तो वह उम्रे ही नहीं रही एक पुलिया के उपर पहुँचे ही थे की एक टायर फिस्स करके बैठ गया वह बहुत जोर से हिल कर थम गई अगर स्पीड में होती तो उचल कर नाले में गिर जाती मैंने उस कंपनी के हिस्सेजार की तरफ पहली बार श्रद्धा भाव से देखा वह टायरों की हालत जानते हैं फिर भी जान हतीली पले कर इसी बस से सवार कर रहे हैं उत्सर्ग की ऐसी भावना दुर्बल है सोचा इस आदमी के साहस और बलीदान भावना का सही उप्योग नहीं हो रहा है इसे तो किसी क्रांतिकारी आंदुलन का नेता होना चाहिए अगर बस नाले में गिर पड़ती और हम सम मर जाते तो देप का बाहे पसारे उसका इंतजार करते कहते वह महान आदमी आ रहा है जिसने एक टायर के लिए प्राण दे दिये मर गया पर टायर नहीं बदला दूसरा घिसा टायर लगा कर बस फिर चली अब हमने वक्त पर पन्ना पहुँचने की उमीद छोड़ दीती जिन्दे की इसी बस में गुजारनी है और इससे सीधे उस लोग को प्रयान कर जाना है इस प्रित्वी पर उसकी कोई मंजिल नहीं है हमारी बेताबी तनाव खतम हो गया हम बड़े इत्मिनान से घर की तरफ बैठ गये चिंता जाती रही हसी मजाग चालू हो गया अगर आपको कहानी अच्छी लगी तो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब किजे